वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में ऑल को प्रेस कर दीजिए।
नमस्कार, trainsandtravel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस समय हम खड़े हैं badshahnagar की सेकंड एंट्री पर और जैसा आप जानते हैं daliganjmalhaur के बीच जो दोहरीकरण का कार्य चल रहा है उसमें अब तेज़ी आ गई है। तो यहाँ पर badshahnagar की जो सेकंड एंट्री है इस पर भी कार्य शुरू हो गया है, क्योंकि बिल्डिंग काफ़ी ख़राब हो गई थी बाहर से। आप देख सकते हैं मेरे पीछे किस प्रकार से यहाँ पर कार्य चल रहा है और अभी अंदर चल करके हम आपको दिखाते हैं क्या है ताज़ा सूरत हाल, क्योंकि यहाँ पर भी एक ट्रैक और डाला जाना था जो प्लेटफॉर्म नंबर 3 हो जाएगा। फिर उसकी क्या ताज़ा स्थिति है इसको हम आपको दिखाते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो यहाँ पर मैं इस तरह का कंटेंट लाता रहता हूँ, रेलवे प्रोजेक्ट से जुड़े हुए वीडियोस। इसके लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन में ऑल को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि कोई भी नया वीडियो जब भी मैं अपलोड करूं वो आपसे मिस ना हो, उसका नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए badshahnagar पर क्या ताज़ा सूरत हाल है इसको देखते हैं आज के इस वीडियो में।
तो ये है badshahnagar स्टेशन की सेकंड एंट्री, द्वितीय प्रवेश द्वार। बिल्डिंग काफ़ी खूबसूरत बनाई गई है, जो इसका एंट्रेंस है और बाहर का आप इधर का सर्कुलेटिंग एरिया देख सकते हैं किस प्रकार से काफ़ी स्पेस है। पार्किंग के लिए यहाँ पर पर्याप्त जगह है। और बिल्डिंग अभी इस दिशा से अगर हम कहें कि जो यात्री हैं अगर वो ट्रेन को बोर्ड करना चाहें तो अभी कनेक्टिविटी इस तरफ से जो फुट ओवरब्रिज है उसकी नहीं हुई है। जो अंदर एफओबी है वो अभी निर्माणाधीन है। ये आप देख सकते हैं बिल्डिंग के ठीक बाएं हाथ पर, लेफ्ट हैंड पर सामने आपको एफओबी का स्ट्रक्चर दिख रहा है फुट ओवरब्रिज का। और जो ये बिल्डिंग है इसकी रंगत निखारी जा रही है। आजकल पुट्टी रिपेयर जगह-जगह, क्योंकि बिल्डिंग ख़राब हो गई, बने हुए काफ़ी समय हो गया है। और अभी तक चूँकि डालीगंज जंक्शन से यहाँ तक जो ट्रैक है डालने का काम चल रहा है और कोशिश की जा रही है कि दिसंबर तक सेक्शन कंप्लीट हो जाए पहले डालीगंज जंक्शन से badshahnagar तक। हालांकि मुझे अभी डाउट लग रहा है कि इतनी जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, क्योंकि अभी प्लेटफॉर्म का कार्य भी अंदर अधूरा पड़ा है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लेबर किस प्रकार से पाड़ को बांध करके जगह-जगह देखिए रिपेयर वर्क इस समय हो रहा है। जो हमारी मुख्य बिल्डिंग है
जगह जगह टाइल निकल गए थे, कहीं पर प्लास्टर टूट गया था, तो उसकी सारी रिपेयर अभी चल रही है। और एक बात बहुत अच्छी देखने को मुझे मिली कि जब से हमारे नए डीआरएम लखनऊ मंडल आए हैं, आदित्य कुमार जी, मोनिका अग्निहोत्री जी की जगह जब से उन्होंने पदभार ग्रहण किया है, उसके बाद से कम से कम कार्यों में अब और अधिक तेज़ी आ गई है। विशेषकर डालीगंज badshahnagar गोमती नगर मल्हौर का जो हमारा सेक्शन है 12 किलोमीटर का, इसका जो दोहरीकरण का कार्य चल रहा है, तो इसमें अब कुछ कार्य होता दिख रहा है, रफ्तार आते दिख रही है, जो कि अच्छी बात लगी मुझे। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं badshahnagar स्टेशन पर नीचे सामने कंक्रीट के स्लीपर्स बिछा लिए गए हैं। सामने गोमती नगर मल्हौर बाराबंकी जंक्शन की दिशा हो जाएगी। कंक्रीट के स्लीपर्स को यहाँ पर देखिए रख लिया गया है। अब इस पर रेल्स को बांधा जाएगा और ट्रैक यहाँ पर पड़ जाएगा। तीन नंबर का प्लेटफॉर्म हो जाएगा, फिर ये लूप लाइन हो जाएगी और जो दो नंबर पे अभी वर्तमान में ट्रैक है निकलता है वो फिर रन थ्रू लाइन हो जाएगी। मुझे लगता है ये हमारी लूप लाइन आ जाएगी और तीन प्लेटफॉर्म यहाँ पर badshahnagar में हो जाएंगे और एक प्लेटफॉर्म ये भी पूरा तैयार किया जाएगा, लेकिन ट्रैक यहाँ पर एक ही रहेगा बीच में, क्योंकि अधिक स्पेस नहीं है। और दाहिने हाथ पर इस तरफ भी आप देख सकते हैं वर्कर्स लगे हुए हैं और दीवार पर इस समय यहाँ पर सेकेंड एंट्री की ये जो बिल्डिंग है, पुट्टी लगाने का काम चल रहा है तेज़ी के साथ। बिल्डिंग तैयार की जा रही है, जिससे कि लगता है कि डालीगंज जंक्शन से और badshahnagar का जो सेक्शन है, क्योंकि इसमें ट्रैक काफ़ी पड़ चुका है। हालांकि अभी जो डालीगंज का हमारा एसएसपी है, नया एसएसपी अभी वो तैयार होना बाकी है, उसमें समय लगेगा। इधर हमारे डालीगंज जंक्शन की दिशा हो जाएगी और जो फुट ओवर ब्रिज जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, सामने आप देख सकते हैं गर्डर ऊपर रख दिया गया है, स्पैन उसका, और एफओबी जो है ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो अगर आप सेकंड एंट्री की तरफ से आते हैं पेपर मिल कॉलोनी की दिशा से, तो आप अभी दो नंबर प्लेटफॉर्म की तरफ जो ट्रेन्स हमारी आती हैं या एक नंबर प्लेटफॉर्म पर, उधर अभी आप नहीं जा पाएंगे, आपको यहाँ पर कूद करके जाना पड़ेगा, जिससे कि चोट भी लग सकती है। तो अभी आप लोग जो हमारी मेन एंट्री है अयोध्या राजमार्ग की दिशा से, महानगर वाली साइड से, उस तरफ से ही आप आइए badshahnagar में, जिधर हमारा मेट्रो स्टेशन है badshahnagar का। और अभी सेकंड एंट्री चालू होने में, शुरू होने में टिकट काउंटर वगैरह अंदर से तैयार हो गया है, जो ऑफिस का एरिया है, लेकिन अभी उसमें सेटअप होना सारा बाकी है। कंप्यूटर्स वगैरह लगेंगे, प्रिंटर्स लगेंगे और स्टाफ का वहाँ पर चेयर वगैरह लगाई जाएगी स्टाफ के लिए, तो वो कार्य बाकी है। हल्की फुल्की फिनिशिंग एक बार की जाएगी। बिल्डिंग बाकी लगभग तैयार है और चूँकि अभी इन यूज़ नहीं है तो थोड़ी सी बदरंग हो गई है, उसको ठीक किया जा रहा है। सामने आप देख सकते हैं गोरखपुर जाने वाली, लखनऊ जंक्शन से चलकर गोरखपुर जंक्शन जाने वाली हमारी इंटरसिटी सुपरफास्ट इंटरसिटी एक्सप्रेस जो है उसका अराइवल हो रहा है एक नंबर प्लेटफॉर्म पर बादशाह नगर के। तो badshahnagar स्टेशन पर जो ताज़ा सूरत हाल है, हमने आपको दिखा दिया कि यहाँ पर किस प्रकार से अभी कार्य बाकी हैं, कार्य चल रहे हैं। अब ट्रैक डाला जाना बाकी है क्योंकि अभी बादशाह नगर से जो हमारी निशातगंज वाली लेवल क्रॉसिंग है वहाँ पर भी ट्रैक को नहीं डाला गया है और स्टेशन के पास ही में पूरी डिपो बनी हुई है जहाँ से सारा सामान जो है ये कंस्ट्रक्शन का जा रहा है। नए बूम वहाँ पर भी लगेंगे, जैसा मेरी बात हुई बता रहे थे कि नए बूम लगाए जा रहे हैं जो लेवल क्रॉसिंग्स हैं वहाँ पर, और उम्मीद की जा रही है कि दो महीने से ढाई महीने के अंदर कह रहे थे कि डालीगंज से बादशाह नगर तक का जो हमारा सेक्शन है, हमारी पूरी कोशिश रहेगी कि इसको हम तैयार करके चालू कर सकें। अब देखना होगा जिस प्रकार से मल्हौर में तेज़ी से कार्य हो रहे हैं कि किस प्रकार से सेक्शन ओपन करते हैं दोहरीकरण में, डालीगंज से बादशाह नगर तक करते हैं या फिर पूरा मल्हौर तक करते हैं, ये तो आने वाला समय बताएगा। अभी जैसी बातें हम सुन रहे हैं या हम तक आ रही हैं वही हम आपसे शेयर कर रहे हैं और जैसे जैसे ये प्रोजेक्ट आगे प्रोग्रेस करता जाएगा हम आप तक अपडेट्स पहुंचाते जाएंगे।